Good morning students. आज हम अपना आगे करेंगे chapter number nine that is deficit demand और डेफिशिएंट डिमांड ओके सबसे पहले मैं आपको मीनिंग वाइज अगर मैं इसको समझाऊं तो मैं आपको डायग्राम बनाकर पहले समझाना चाहती हूँ, ठीक है? अब इतना तो हमें समझ आ रहा है डेफिशिएंट डिमांड का मतलब क्या है? डिमांड एग्रीगेट डिमांड कम होना। किससे? एग्रीगेट सप्लाई से। लेकिन इसमें और टेक्निकल पॉइंट अच्छे से क्लियर तब होंगे जब आप अच्छे से डायग्राम देखेंगे। एक्स एक्सिस पर मैं रिप्रेजेंट करती हूँ इनकम, वाई एक्सिस पर मैं रिप्रेजेंट करती हूँ एडी। ओके क्लास, अब ये वाई लाइन है मतलब एग्रीगेट सप्लाई लाइन है, कितने डिग्री एंगल पर? 45 डिग्री एंगल पर। ओके, हालांकि फ्लो वाइज प्रॉपर नहीं बना है but assume it as 45 degree. Okay बेटे, अब मुझे क्या करना है कि एग्रीगेट डिमांड, ठीक है, okay, this is aggregate demand. ये एग्रीगेट डिमांड क्या है बेटे? एट फुल एम्प्लॉयमेंट लेवल। मैं जो ये एडी बना रही हूँ, this is aggregate demand at full employment. Okay, अब एग्रीगेट डिमांड, ये जो पॉइंट आया है दिस इज इक्विलिब्रियम। ओके, लेकिन ये इक्विलिब्रियम, जैसा कि हमने दो तरीके के इक्विलिब्रियम पढ़े, फुल एम्प्लॉयमेंट इक्विलिब्रियम और अंडर एम्प्लॉयमेंट इक्विलिब्रियम। सो यहाँ पर एडी फुल एम्प्लॉयमेंट है, इट मीन्स इस ये जो इक्विलिब्रियम है that is at full employment. So this is equilibrium at full employment, ठीक है। लेकिन डिमांड ना हमारी कम है, किससे? एग्रीगेट सप्लाई, ठीक है। तो बच्चे अगर डिमांड कम है तो हम फुल एम्प्लॉयमेंट अचीव ही नहीं कर पा रहे। आप खुद सोचिए, हम जब एग्रीगेट सप्लाई से हम डेफिशिएंट डिमांड जब बना रहे हैं तो डेफिशिएंट डिमांड का मतलब क्या है? Aggregate demand is less than aggregate supply. अब ये एग्रीगेट सप्लाई मतलब किस लेवल पर? एट फुल एम्प्लॉयमेंट। आपकी पोटेंशियल से ही तो आप कंपेयर करोगे कि भाई आपकी जो पोटेंशियल कैपेसिटी है उससे वो पूरी यूटिलाइज नहीं हो पा रही है, डिमांड कम है उसके कंपैरेटिवली। तो हम क्या बोलते हैं? Aggregate demand is less than aggregate supply corresponding to full employment.
तो हम हमेशा किसके कॉरेस्पॉन्डिंगली देखेंगे बेटे? Full employment. It means A D F मेरी कम है, है ना, मतलब इस पॉइंट से कम है, इस पॉइंट से कम है तो ए डी एफ वाला नहीं है, ए डी इससे नीचे आएगा, इस पॉइंट से कम है मेरी डिमांड, क्योंकि फुल एम्प्लॉयमेंट मैं अचीव ही नहीं कर पा रही हूँ। क्लियर हुआ बेटे? तो इस पॉइंट से कम है, कितनी भी कम है, मैंने सपोज इतनी कम ले ली, ठीक है, तो जो ए डी है वो इसके नीचे आएगा। So this is A D at under employment, at under employment. Okay class, देखो बच्चे, फुल हम हमेशा कंपैरिजन कॉरेस्पॉन्डिंग किससे देखेंगे? फुल एम्प्लॉयमेंट से। अब बच्चे कहेंगे मैम ऐसा क्यों? आप खुद बताइए बेटे, आप अपनी पोटेंशियल लेवल से ही तो चेक करोगे डिमांड कम है या सप्लाई ज़्यादा है, what ever it be, ठीक है। सो ये फुल एम्प्लॉयमेंट है, इससे कम है, इसका मतलब इससे नीचे है, तो हमने नीचे ड्रॉ करा। ओके क्लास, इसका मतलब इतने लेवल से हमारी जो डिमांड है aggregate supply at full employment से कम है। इसका मतलब ये जो ई जी गैप है that is what, A D lower है, है ना। इसका मतलब ये गैप हमारा क्या कहलाएगा? डेफिसिट डिमांड। अगर मैं बोलूँ कितनी डिमांड कम है, कितने लेवल की, ई जी, और यहाँ पर आप लिख देना ई एफ जी। अब ये गैप हमने कैसे निकाला? It is a vertical difference between A D F minus A D U. So deficit demand का फॉर्मूला क्या बना? A D at full employment minus A D at under employment, तभी तो भाई कम है। और ये गैप कितना आया बच्चे? E F G. E F का मतलब employment equilibrium at full employment, and कितना गैप है बेटे डेफिसिट डिमांड का? ई जी। और ये ई कौन सा है बेटे? एट फुल एम्प्लॉयमेंट। तो ये हमारा क्या कहलाया? डेफिसिट डिमांड। इसका मतलब डेफिसिट डिमांड का अगर मैं मीनिंग देखूं बेटे तो क्या होगा? When aggregate demand is lower than aggregate supply किसके कॉरेस्पॉन्डिंगली फुल एम्प्लॉयमेंट लेवल। हम अंडर एंड एक्सेस अपनी पोटेंशियल से कंपेयर करते हैं, तभी तो हमें पता चलेगा ज़्यादा है या कम। अगर कम है तो डेफिसिट डिमांड, अगर फुल एम्प्लॉयमेंट से ज़्यादा जा रही है डिमांड तो it is a case of excess demand. Okay, तो यहाँ पर इक्वेशन क्या बन जाएगी? When AD is lower than AS, और कौन सा level? At full employment. Okay, हाँ जी क्लास, ये इक्विलिब्रियम है फुल एम्प्लॉयमेंट, तो full employment equilibrium level of income कितनी हो जाएगी? ओ वाई। ये भी तो एक इक्विलिब्रियम है, and this equilibrium is at under employment. इसका मतलब इक्विलिब्रियम तो अचीव हो रहा है, लेकिन इस लेवल पर फुल एम्प्लॉयमेंट या फुल यूटिलाइजेशन ऑफ रिसोर्सेज नहीं है। सो बेटे O Y dash under employment equilibrium level of income, ठीक है। अगर मैं बात करूँ O Y, O Y, so it is full employment equilibrium level of income. Okay, आप खुद बताओ बेटे, जब पोटेंशियल अपनी कैपेसिटी फुली यूटिलाइज्ड होगी तो लेवल ऑफ इनकम बढ़ेगा, इक्विलिब्रियम लेवल ऑफ इनकम बढ़ेगी। ठीक है भाई। सो ये हमने जो डायग्राम बनाया है बच्चे, इसको क्या बोलेंगे? Deficit demand. Okay class.